देखिए, इस वीडियो में अपन देखेंगे एरेज के साथ खेलना, एरेज में क्वेरी करेंगे। कॉलेज नामक डेटाबेस है मेरा, उसमें कलेक्शन है स्टूडेंट्स नाम का, उसमें से मैं दो स्टूडेंट उठाकर आपको दिखा देता हूं कि शक्ल कैसी होगी। नाम लिखा हुआ है, उम्र लिखी हुई है, उनकी हॉबीज लिखी हुई है एक एरे में, आइडेंटिटी करके एक क्या है फील्ड है जिसमें लिखा हुआ है कि भाई पैन कार्ड है बंदे के पास या नहीं है, आधार कार्ड है या नहीं है, बायो है एक बहुत ही बेहतरीन, देन है एक्सपीरियंस। एक्सपीरियंस क्या है, एक एरे है, ठीक है, जैसे हॉबीज एरे थी, एक्सपीरियंस भी क्या है, एक एरे है। उसमें क्या है, वो किस चीज की एरे है, वो है जेसन की एरे, यानी कि वो है डॉक्यूमेंट्स की एरे। समझ रहे हो बात को? ये क्या है, एक अपने आप में क्या है, एक ऑब्जेक्ट है, सही बात है। तो एक्सपीरियंस क्या है, ऑब्जेक्ट की एक एरे है। अच्छा, वो कैसे ऑब्जेक्ट है, वो ऐसे ऑब्जेक्ट है भाई, उसकी शक्ल ऐसी है, उसमें लिखा होगा एक ऑब्जेक्ट में कंपनी कौन सी थी जिसमें इस बंदे ने काम किया था पहले, बहुत बढ़िया, और कितने साल काम किया। ठीक है भाई, हम समझ गए शक्ल कैसी दिखेगी किसी भी डॉक्यूमेंट की, बहुत ही बेहतरीन, मजा आ गया। अब कुछ क्वेरीज देनी है मेरे को आपकी सुंदर आंखों के सामने। पहला question, students who have experience in Amazon, वो स्टूडेंट्स निकालिए क्वेरी लिख के अपने हाथों से जिन्होंने अमेज़न में काम कर रखा है। ठीक है, तो शक्ल है कुछ ऐसी, एक्सपीरियंस पे हम क्वेरी लगाएंगे, इतना हमें पता है। लेकिन पहले मैं जानना चाहता हूं वो स्टूडेंट्स निकालना जिनकी हॉबीज है क्रिकेट, मैं उनको इनाम देना चाहता हूं कि लो भाई लो इनाम लो। ठीक है, तो करते हैं db dot students dot find, find के अंदर एक जेसन जाती है। हॉबीज पे क्वेरी लगानी है तो लिखते हैं हॉबीज। अगर हॉबीज एक स्ट्रिंग होती, सिंपल स्ट्रिंग, जैसे क्या है एज है यहाँ पे सिंपल नंबर, तो मैं क्या लिखता, हॉबीज क्रिकेट हो, वो वाले स्टूडेंट्स उठा के ले आइए, इतना सा काम था। अगर क्या होता, हॉबीज सिंपल फील्ड होती जिसकी वैल्यू क्या है, स्ट्रिंग, कोई नई बात नहीं है, थक गए हैं देख देख के इसको। एंटर किया, अरे ये तो आ गया, ये तो आ गए तीन स्टूडेंट्स ऐसे, लेकिन मैंने तो भाई ये क्या दिया है, मैंने तो स्ट्रिंग दिया है। MongoDB समझदार है, वो समझदार है, उसे पता है कि आपने ना क्रिकेट किसमें सर्च किया है, हॉबीज में सर्च किया। हॉबीज क्या है, एरे टाइप है, एरे एरे टाइप है, एरे टाइप है, एरे टाइप है। वो समझदार है, उसमें दिमाग है, हमारी तरह नहीं है। वो सर्च कर लेगा एरे में जाके कि किसकी एरे में, किसकी हॉबीज नामक फील्ड की एरे में क्रिकेट है, इस मेरा, इस मेरा क्रिकेट, इस मेरा क्रिकेट, इस मेरा क्रिकेट। ठीक, बहुत ही बेहतरीन, इतनी सी बात है। ऐसे हम सर्च कर सकते हैं एरेज में। अब क्वेश्चन पे आते हैं, वो वाले स्टूडेंट्स उठाकर लाइए जिन्होंने अमेज़न में काम कर रखा है। ठीक है भाई, अब देखिए यहां पर दिक्कत क्या है, हॉबीज में सिंपल एरे थी ऑफ स्ट्रिंग, यहां पे एक्सपीरियंस जो एरे है उसमें सिंपल स्ट्रिंग्स नहीं है, वो किस चीज की एरे है, वो है एरे ऑफ ऑब्जेक्ट्स। कैसे करेंगे, सीखते हैं भाई, परेशान नहीं होते। किसी एक डॉक्यूमेंट की शक्ल देखते हैं सिर्फ।
फाइंड वन किया, जूम इन कर लेते हैं, बहुत ही बेहतरीन। देखो यहाँ पे क्वेरी कैसे लगेंगे, मैंने बताया था पिछली बार भी, अगर नेस्टेड डॉक्यूमेंट है तो क्वेरी कैसे करते हैं। अगर नेस्टेड डॉक्यूमेंट है कैसे करते थे, जैसे यहाँ पे मैंने बताया था लास्ट वीडियोस में, इस पे क्वेरी लगा के बताया होगा, लिखा था मैंने identity dot has PAN card true या फॉल्स, ठीक है, बस यही करना है, आगे कुछ नहीं करना। जैसे हॉबीज में हम कुछ नहीं कर रहे थे एक्स्ट्रा, उसको नहीं बता रहे थे कि भाई ये एरे है या नहीं है, इसी तरह यहाँ पे करेंगे। देखो क्या फाइंड के अंदर क्या दी, जेसन दी, ठीक है भाई, जेसन में क्या देंगे, एक्सपीरियंस डॉट कंपनी अमेज़न, बस इतनी सी बात है। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ लिया था, इससे क्या होगा, कंफ्यूजन हो जाएगा MongoDB को, तो हमें डबल कोट्स में रैप करने पड़ेंगे, ठीक है। जूम आउट करते हैं, दो स्टूडेंट्स ऐसे आ गए हैं महारथी, जिन्होंने अमेज़न में काम कर रखा है, अमेज़न में काम कर रखा है, अमेज़न में काम कर रखा है, बहुत ही बेहतरीन। पहले क्वेश्चन का जवाब आ गया हमारे पास, db dot students dot find experience dot company Amazon, बहुत बढ़िया चलिए। दूसरा question, how many students have worked in Spotify, how many students, अच्छा यहाँ पे क्या था, स्टूडेंट्स लाइए उठा के, यहाँ पे क्या था, यहाँ पे क्या है, how many students, कितने स्टूडेंट्स, कुछ नहीं करना, ज्यादा कुछ नहीं है, बस डॉट साइज लगा दीजिए, सिंपल सी बात है। फाइंड जो है वो कर्सर रिटर्न करता है, कर्सर पे हम फंक्शन लगा सकते हैं, डॉट साइज लगा दिया हमने, लिमिट भी लगा सकते हैं, है ना, जैसे मैं लगा रहा था, लिमिट टू लगा देंगे तो दो स्टूडेंट्स आएंगे पहले, कुछ नया नहीं है, ठीक है भाई। How many students who have worked in three companies, अच्छा ये तो मजेदार है भाई, कितने ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने तीन कंपनियों में काम कर रखा है। तेज बंदे हैं, तेज तेज बंदे हैं, कंपनी बदल रहे हैं, ठीक है, ऐसे बंदे उठा के लाइए जिन्होंने तीन कंपनी बदली गई हैं। हो सकता है भाई यहाँ पर नई वाली कंपनी में काम करें, मेरी कंपनी में काम करें, फिर भाग जाएं, तो मैं उनको हटाना चाहता हूँ, ये नहीं है कैंडिडेट बढ़िया, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कैसे फाइंड करूं ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने तीन कंपनी या फिर तीन से ज्यादा, ऑब्वियसली क्लियर कर देते हैं कंट्रोल एल से, ठीक है भाई। DB dot students dot find, find के अंदर एक जेसन दी सिंपल, उसके अंदर मैं किस फील्ड पर क्वेरी लगाना चाहता हूं, एक्सपीरियंस, ठीक है, एक्सपीरियंस नामक फील्ड पर मैं क्वेरी लगाना चाहता हूं, ठीक है। फील्ड के आगे हम जैसा नहीं देते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि हम देखना चाह रहे हैं एक्सपीरियंस जो एरे है ना, उसका साइज क्या है, तीन साइज है, दो साइज है, एक साइज है, समझ रहे हो बात को। तो यहाँ पे एक नया ऑपरेटर साइज जिसकी वैल्यू तीन है, समझ रहे हो बात को। एंटर करते हैं, देखते हैं, हाँ घनश्याम है, एक राम है, जिन्होंने तीन कंपनियों में काम कर रखा है, तीन कंपनियों में काम कर रखा है, ठीक है। अगर ये क्वेरी चलानी है greater than and equal to तीन के लिए, ये चला के देखते हैं अपन कि साइज इज ग्रेटर देन तीन, ठीक है, साइज इज ग्रेटर देन तीन, चला के देखते हैं। एरर आ गई है, बोल रहा है एक्सपेक्टेड नंबर। अच्छा तो देखिए साइज में ना, साइज में आपको नंबर ही देना है, ये कोई एक्सप्रेशन नहीं दे सकते हैं। क्या बोला मैंने, एक्सप्रेशन नहीं दे सकते हैं, ग्रेटर देन तीन। अच्छा तो कैसे करेंगे, लास्ट वीडियोस में हमने एक कीवर्ड पढ़ा था ई एक्स पी आर, जहां पे हम एक्सप्रेशन देते थे, तो उसका इस्तेमाल कर लेते हैं। भाई जब ये कह रहा है साइज में आप नंबर ही दीजिए, तो इसका मतलब ऐसे तो नहीं कर सकते हम। और कैसे कर सकते हैं? एक्सप्रेशन का यूज कर सकते हैं। एक्सप्रेशन का यूज करते हैं भाई। फाइंड के अंदर एक जेसन आती है, हाँ भाई ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर करते हैं इसको। Dollar E X P R expression के लिए होता था, पता है, यहाँ पे हम एक्सप्रेशन लिखते हैं। और जैसे हमने लास्ट वीडियो में देखा था, एक्सप्रेशन की एक कहानी होती है, ठीक है। हमें ये यूज करना है greater than, greater than use किया, ठीक है। ये क्या लेगा, एक लिस्ट लेगा। इसमें पहला आर्ग्यूमेंट जो होगा वो दूसरे आर्ग्यूमेंट से ज्यादा दिखाना है हमें, ऐसा कुछ करना है कि कंपनी का साइज जो है, कंपनी एरे का साइज जो है वो तीन से ज्यादा या फिर इक्वल होना चाहिए। तो क्या कर देते हैं, जी टी कर देते हैं पहली तो बात तो, ठीक है। अच्छा, पहले आर्ग्यूमेंट का साइज, ठीक है, पहले आर्ग्यूमेंट का साइज यानी कि जो यहाँ पे आएगा वो बड़ा या फिर ग्रेटर होना चाहिए दूसरे वाले के, ठीक है। दूसरा वाला क्या है, दूसरे वाला तो तीन ही है ऑब्वियसली, कंपनी का साइज तीन से बड़ा या इक्वल दिखाना है। पहला क्या है, पहला आर्ग्यूमेंट, पहला आर्ग्यूमेंट है भाई size of array, size of array. Array का नाम क्या है, एरे का नाम है अपना कंपनीज, कंपनीज, हाँ कंपनीज ही था शायद, देख लेते हैं ऊपर करके। एक्सपीरियंस, इसमें भी एरर आ रही है, बोल रहा है भैया कि मस्ट बी एन एरे, यानी कि जो है ना एक्सपीरियंस एरे होनी चाहिए। एक्सपीरियंस एरे तो है, लेकिन यहाँ पे क्या लिखा रहा है, but was of type missing. इसका मतलब देखो ये हो सकता है कि भाई ये जो एक्सपीरियंस फील्ड है हो सकता है किसी में एग्जिस्ट ही नहीं करती हो, किसी एक डॉक्यूमेंट में, किसी दो डॉक्यूमेंट में एग्जिस्ट नहीं करती हो। अच्छा दिक्कत है ये तो भाई, वो सर्च करने जा रहा है और उसे नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पे बोल रहा है कि एरे होना चाहिए साइज का आर्ग्यूमेंट, लेकिन यहाँ पे क्या मिसिंग है, यानी कि कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है जहाँ पर एक्सपीरियंस नामक फील्ड है ही नहीं। तो क्या करना है भाई, देखते हैं। तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, मेरे को इसमें तो पहले मेरे को चेक करना पड़ेगा कि एक्सपीरियंस जो फील्ड है वो एग्जिस्ट करती है, अगर करती है तभी आप इसको चेक करना, ठीक है। एंटर करते हैं, आ गया भाई। ऐसे डॉक्यूमेंट्स आ गए हैं जिनका एक्सपीरियंस तीन या तीन से ज्यादा कंपनियों में था, ठीक है, इतनी सी बात है और कुछ नई बात नहीं है। तो हमने क्या किया, D B dot students dot find experience size तीन, सही बात है। अगर हमने देखा ग्रेटर देन यूज करने के लिए हमें वो राम कथा लिखनी पड़ेगी, एक्सप्रेशन ऑपरेटर का यूज करना पड़ेगा और फिर चेक भी करना पड़ेगा कि वो नल नहीं है, तभी आप चेक करेंगे। अगला क्वेश्चन है, how many students whose hobbies are walking and reading. अब देखें ध्यान से, देख रहे हो जैसे हॉबीज है, ये ये हॉबीज हैं, तो हम देखना चाहते हैं ऐसे स्टूडेंट्स जिनकी हॉबीज क्या है, वॉकिंग एंड रीडिंग। तो लिखा मैंने query DB dot students dot find hobbies walking and reading, search किया, एक आ रही है वॉकिंग एंड रीडिंग, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लेकिन क्योंकि मैंने ही क्रिएट किया है ये पूरा का पूरा कलेक्शन, मुझे पता है कि ऐसा एक और स्टूडेंट है जिसकी हॉबीज वॉकिंग एंड रीडिंग है। मजे की बात पता है क्या है, मजे की बात यह है उसने एग्जैक्टली यही हो ये सर्च किया है कि वॉकिंग कॉमा रीडिंग ही हो। ऐसा नहीं हो सकता है कि रीडिंग कॉमा वॉकिंग हो। अगर पहले रीडिंग हो जाएगा तो वो सर्च करके नहीं लाएगा। उसके लिए हमें ये क्वेरी लगानी पड़ेगी हॉबीज, ठीक है। हॉबीज के अंदर क्या है, एक जेसन है, ठीक है। जेसन के अंदर एक $all operator है, क्या है, $all operator. वो कह रहा है कि भाई ऐसे स्टूडेंट्स लाइए जिनकी हॉबीज में ये भी हो, एंड ये भी हो, समझ रहे हो बात को? एंटर किया, दो ऐसे स्टूडेंट्स आ गए, देख रहे हो, walking comma reading, walking comma reading है, लेकिन रीडिंग कॉमा वॉकिंग भी आ गया है, समझ रहे हो बात को? ठीक है, एक और चीज बताता हूँ, ये क्या है, ऑल, यानी कि सारे के सारे एलिमेंट्स जो है ना इसमें वो होने ही चाहिए। ठीक है, एक ऑपरेटर भाई इन भी होता था कि भाई उसकी जो हॉबीज हैं वो इनमें से हो। अब बोल रहा हूं मैं इनमें से, पहले क्या बोल रहा था, यही होनी चाहिए सारी की सारी, सारी होनी चाहिए, ठीक है, और ये इनमें से कोई से भी हो चलेगा। ठीक है भाई, तो ये है कहानी, hobbies all walking and reading. ठीक है, यहाँ पे क्या होगा, ऑर्डर जो होगा वो कुछ भी हो सकता है, इन भी हमने देख लिया क्या डिफरेंस है। फिर अगला क्वेश्चन है, documents that have at least a product with name apple and quantity 15। अच्छा, एक नया कलेक्शन है यहाँ पे, ठीक है, प्रोडक्ट्स नामक कलेक्शन जिसकी शक्ल ऐसी है, ठीक है, इसमें सिर्फ एक फील्ड है, आईडी तो है ही खैर, प्रोडक्ट्स फील्ड है जो कि क्या है, एरे है। किस चीज की एरे है, ऑब्जेक्ट्स की एरे है, एप्पल ऑरेंज बनाना। हर ऑब्जेक्ट की शक्ल क्या है, नाम है और उसकी क्वांटिटी है। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। फिर से ध्यान दीजिएगा क्या है इसमें, डॉक्यूमेंट के अंदर एक ही फील्ड है प्रोडक्ट्स नामक, उस प्रोडक्ट नामक फील्ड में वो है क्या, वो एक एरे है। किस टाइप की एरे है, वो एक ऑब्जेक्ट की एरे है। ऑब्जेक्ट की शक्ल क्या है, नेम है एंड क्वांटिटी है, फ्रूट की ना, फ्रूट की। अब देखिए ध्यान से देखिए इसको, बहुत ही ध्यान से, दो क्वेरी चला रहा हूं मैं, ठीक है, दो क्वेरी चला रहा हूं। पहले इसको देखेगा, पहले इसको। क्वेश्चन क्या है, ऐसे डॉक्यूमेंट निकाल के लाइए जिसमें एटलीस्ट एक प्रोडक्ट तो हो जिसका नाम हो एप्पल एंड क्वांटिटी 15। क्वेश्चन थोड़ा चेंज कर देते हैं, बोल देते हैं क्वांटिटी ग्रेटर देन 15। ठीक है, तो फिर से क्वेश्चन बता रहा हूं, ऐसे डॉक्यूमेंट जिसमें कम से कम एक ऐसा प्रोडक्ट हो, यानी कि जो प्रोडक्ट एरे है ना उसमें कम से कम एक ऐसा एलिमेंट हो, एक डॉक्यूमेंट है, डॉक्यूमेंट के अंदर प्रोडक्ट एरे के अंदर कम से कम एक ऐसा एलिमेंट हो, एक ऐसा फल हो जिसका नाम एप्पल है एंड क्वांटिटी 15 से ग्रेटर। ठीक है भाई, हमने ट्राई करने की कोशिश करी, हमने ट्राई किया, ठीक है भाई, db dot products dot find, ठीक है, बहुत बढ़िया, एंड एंड लगा दिया हमने, ठीक, क्योंकि दो कंडीशन है इसमें, प्रोडक्ट का नाम एप्पल हो एंड प्रोडक्ट की क्वांटिटी ग्रेटर देन 11 हो, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है, हम 15 की जगह 11 कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर से हम क्या फाइंड कर रहे हैं, 11 फाइंड कर रहे हैं कि क्वांटिटी जो हो वो 11 से ज्यादा हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा अच्छा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो हमने क्या किया, प्रोडक्ट का नाम एप्पल है एंड प्रोडक्ट की क्वांटिटी 11 है, ठीक है, एंड लगा दिया हमने, फाइंड किया, एंड हम पढ़ चुके हैं, ठीक है, दो ऐसे एलिमेंट्स आ गए हैं। अच्छा, यानी कि हम तो फाइंड करना चाहते थे ऐसे फल जिसका नाम एप्पल हो और वो 11 से ज्यादा हो, ठीक है, यहाँ पे तो नहीं है भाई एप्पल 11 से ज्यादा, यहाँ पे दिख रहे हैं एप्पल की क्वांटिटी 15 है, यहाँ पे तो नहीं है एप्पल क्वांटिटी 10 ही है, लेकिन रिजल्ट में आ गया है। ऐसा क्यों हुआ है, क्योंकि ये क्या है, एरेज के साथ खेल रहे हैं हम, एरेज के साथ। तो ये क्या कर रहा है, ये कर रहा है, देखिए प्रोडक्ट का नाम एप्पल है, मिल गया उसको एप्पल, ठीक है, एंड प्रोडक्ट की क्वांटिटी 11 है, 11 वाले मिल गया, बनाना मिल गया, ठीक है। हमने ये नहीं बोला इससे कि भाई एग्जैक्टली एक ही एलिमेंट में जाओ और ढूंढो। समझ रहे हो बात को? ये तो क्या कर रहा है, ये ऑब्जेक्ट लेवल पे ना प्रोडक्ट्स को देख रहा है, प्रोडक्ट्स को ऊपर से देख रहा है, ठीक है। प्रोडक्ट्स में सर्च करते हैं हम, बचपन से हमें पता है कि हम सिंपली सर्च कर सकते हैं, हॉबीज इक्वल टू क्या, वॉकिंग, तो ऐसे आ जाएगा, सारी हॉबीज को सर्च करेगा वो और सिंपली निकाल के दे देगा। इसी तरह से यहाँ पे क्या लिख रहे हैं हम, प्रोडक्ट्स का नाम एप्पल हो, ठीक है, एंड प्रोडक्ट की क्वांटिटी ग्यारह हो, तो वो सारे के सारे एलिमेंट सर्च कर लेगा एक बार में, ठीक है, सारे के सारे। क्या एप्पल है, हाँ है, बहुत बढ़िया, और क्वांटिटी भी बीस है, हाँ है, आ जाओ, ठीक है। लेकिन हमें क्या करना है, हमें तो सिर्फ एक एलिमेंट में देखना था कि एप्पल भी हो और उसकी क्वांटिटी ग्यारह से ज्यादा हो। तो देखो क्या करेंगे, यहाँ पे प्रोडक्ट्स पे कोई लगाने हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। हम यूज करेंगे element match operator, L M match, ठीक है। उसकी वैल्यू क्या है कि जेसन आएगी, ठीक है। उसके अंदर क्या है, क्वांटिटी दे रहे हैं, क्या दे रहे हैं, क्वांटिटी, कि भाई वो ग्रेटर देन ग्यारह हो, ग्रेटर देन ग्यारह हो, ठीक है, कॉमा नेम एप्पल हो। तो क्या करेगा ये, इसको एक ही एलिमेंट में सर्च करेगा, elemMatch, हर एक एलिमेंट को चेक करेगा ये। अब सिंस यहाँ पे ऐसा एलिमेंट आ गया है कि एप्पल है नाम और क्वांटिटी है ग्यारह से बड़ा, तो ये पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट उठ के आ जाएगा। तो इस वीडियो में हमने elemMatch operator देखा, $all operator देखा, $size operator देखा और देखा भाई कि अरेज में सर्च कैसे करते हैं, ठीक है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको इधर मिल जाएगी।